हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम दोस्तों श्रावण मास के द्वितीय सोमवार का पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी इस तरह का पोस्टर बना सकें अपने मोबाइल फ़ोन से। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, हम हम अपने यूट्यूब चैनल पे श्रावण माह के प्रथम सोमवार का पोस्टर पहले से लगा चुके हैं। तो दोस्तों आज हम बनाना सीखेंगे श्रावण माह के द्वितीय सोमवार का पोस्टर। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी इस तरीके से पोस्टर बना सकें। दोस्तों इस तरह का पोस्टर बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम पिक्सार्ट है। पिक्सार्ट एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं जो बैकग्राउंड PNG मटेरियल यूज करूंगा उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और आप भी इसी तरीके से पोस्टर बना सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने पिक्सार्ट एप्लीकेशन में और पोस्टर को बनाना शुरू करते हैं। अपने पिक्सार्ट एप्लीकेशन में और पोस्टर को क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों एडिट ए फोटो पर क्लिक करेंगे और बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये रहा बैकग्राउंड। आज हम इसी बैकग्राउंड से श्रावण माह के द्वितीय सोमवार का पोस्टर बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पर टेक्स्ट पीएनजी डालना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे आप सभी को श्रावण माह के द्वितीय सोमवार की हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों हम आप सभी को पीएनजी डाल, डालने जा रहे हैं। तो यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे और ऐड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जिस फोल्डर में आप अपना पीएनजी रखे हैं वहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो ये रहा दोस्तों पीएनजी, यहाँ से मैं ऐड कर ले रहा हूँ। दोस्तों ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है आप सभी को श्रावण माह के द्वितीय सोमवार की हार्दिक शुभकामनाएं। इसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। दोस्तों इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप बड़े आसान तरीके से इसी तरह का पोस्टर बना सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। दोस्तों यह जो मैं पीएनजी मटेरियल यूज कर रहा हूं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर आप भी डाउनलोड कर सकते हैं और इसी तरीके से पोस्टर बना सकते हैं। साथ ही साथ बैकग्राउंड का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब दोस्तों हम यहाँ पर लगाएंगे अपना फ़ोटो, नीचे स्क्रॉल करेंगे और ऐड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम अपना फ़ोटो लगा लेंगे। दोस्तों हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे अपना फ़ोटो, तो मेरा फ़ोटो इस फोल्डर में रखा है, हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये रहा मेरा फ़ोटो, हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और ऐड वन पर क्लिक कर देंगे। ऐड वन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों, यार रहा फ़ोटो यहाँ पर आ गया है। दोस्तों आप देख सकते हैं, इसी तरीके से आप भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हम अपना इंट्रो बैनर डालना चाहते हैं तो हम यहाँ से ऐड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर इंट्रो बैनर लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों, और ऊपर ले जाएंगे और यहाँ से इंट्रो बैनर को सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों जिस फोल्डर फाइल में अपना इंट्रो बैनर रखे हैं वहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये रहा मेरा इंट्रो बैनर, हम यहाँ से सिलेक्ट कर ले रहे हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं, इसी तरीके से आप भी सिलेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप इंट्रो बैनर अभी तक नहीं बनाए हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए, हम आपको इंट्रो बैनर बनाना सिखाएंगे। दोस्तों ये देखिए आप देख सकते हैं। अब हम इसी तरीके से इंट्रो बैनर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। हम अपने फ़ोटो को शैडो देना चाहते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर शैडो पर क्लिक करेंगे और हल्का सा ब्लर को कम कर देंगे। आप देख सकते हैं, इसी तरीके से आप भी कर लीजिएगा दोस्तों। अब हम अपने यूट्यूब चैनल का लोगो लगाना चाहते हैं दोस्तों, तो हम यहाँ पर ऐड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे और रिसेंट पर जाएंगे और जिस फोल्डर में आप अपने यूट्यूब चैनल का लोगो, लोगो रखे हैं वहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों हमारा यूट्यूब चैनल का लोगो यहाँ पर है, तो हम यहाँ से ऐड ऑन पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल का लोगो यहाँ पर आ गया है। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ से आप इस पर क्लिक करके इसे आप हल्का सा जूम करेंगे और छोटा हो जाएगा। और इसे आप बड़ा कर लीजिए और यहाँ से शैडो पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पर इसे ब्लर को कम कर लीजिए। देख लीजिए, देख सकते हैं आप इसी तरीके से ऐड कर सकते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों यह लगभग लगभग मेरा पोस्टर बन के रेडी हो चुका है। अगर आप इसमें कुछ अपने हिसाब से एडजस्ट करना चाहते हैं तो ऐड करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं और एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि अगला वीडियो आपके नोटिफिकेशन बॉक्स में पहुंच सके।